Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक जैकेट बनाएंगे क्रोशिया से। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन की जैकेट है। तो इसके लिए मैंने ये एक सौ चौहत्तर चेन लेके उसके ऊपर ये डबल क्रोशिया बना लिया है। ठीक है, ये हमारी बेस रो है। और आपका जो ये जो साइज़ है ये बत्तीस और चौंतीस नंबर के लिए है, चेस्ट साइज़ के लिए। चेस्ट साइज़ के हिसाब से ही बनता है। अगर आपको छत्तीस और अड़तीस के लिए चाहिए तो आप इसमें चार डिज़ाइन, एक डिज़ाइन सेवन के मल्टीपल में सात के सात चेन में बनती है, तो आप चार डिज़ाइन के लिए ट्वेंटी एट चेन है वो बढ़ा लीजिए। तो दो आगे के दोनों साइड में जाएंगी और एक एक आगे के दोनों साइड में जाएंगी और दो पीछे की साइड में जाएंगी। तो ये दो साइज़ मैं आपको बता रही हूँ। तो ये बत्तीस और चौंतीस नंबर के लिए मैंने एक सौ चौहत्तर चेन ली हुई है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, आपकी जो चेन होनी चाहिए वो सेवन के मल्टीपल में होनी चाहिए। ठीक है, तब देखिए फर्स्ट में यहाँ पे तो आपको एक चेन बनानी है, फिर पहले में ही हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। तो ये जो तीन है ये हमारा कच पट्टी और बटन पट्टी के लिए है ये तीन। अब इसके बाद यहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होती है। देखिए एक, दो, तीन, यानी कि स्टार्टिंग से हमने छः सिंगल क्रोशिया बनाया। अब दो चेन बनाएंगे, फिर दो स्किप करेंगे, एक दो और पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ठीक है, फिर दो चेन बनाएंगे, लूज चेन बनाएंगे, फिर दो छोड़ेंगे, एक दो स्किप करेंगे, फिर यहाँ पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ठीक है, फिर एक दो, दो चैन, फिर एक दो छोड़ेंगे, फिर यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो ऐसे ही हम लास्ट तक बनाते हुए आ जाएंगे। ये देखिए लास्ट तक हमने बना लिया। यहाँ पे पांच सिंगल क्रोशिया, दो चेन बनाई। अब देखिए यहाँ पे दो छोड़ेंगे, फिर नेक्स्ट में यहाँ पे हमारे पास देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। देखिए ये हमारे पास छः सिंगल क्रोशिया है। इस साइड भी छः है और इस साइड भी छः है। ठीक है, अब हमारी सेकंड रो है। यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन और नेक्स्ट में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, अब इसके बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट वाले में देखिए तो हमारी कच पट्टी बटन पट्टी का है, फिर नेक्स्ट वाले में एक और सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब इसमें, इसमें हमें नौ डबल क्रोशिया बनाना है स्पेस में। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, ठीक है। फिर इसका देखिए एक दो छोड़ेंगे तीसरे में, तीसरे वाले में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर वापस से इसमें हम नौ डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो, ये जो स्पेस है इसमें आपको नौ डबल क्रोशिया बनाना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, नौ डबल क्रोशिया बनाया। फिर इसके बाद देखिए एक दो स्किप करेंगे, तीसरे में सिंगल क्रोशिया। तो ऐसे ही लास्ट तक बनाना है, नौ double crochet single crochet, नौ डबल क्रोशिया सिंगल क्रोशिया। तो बना लेते हैं। देखिए रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ पे एक दो छोड़ेंगे, तीसरे में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर चौथे में, फिर पांचवें में और फिर छठवें में, ठीक है। ये हमने चार डबल क्रोशिया बनाया। यहाँ पे भी हमारे पास चार डबल क्रोशिया थे, देखिए इस तरफ सेकंड साइड इसमें भी। अब फिर यहाँ से हम टर्न होंगे। अब देखिए यहाँ पे फिर से आपको क्या करना है, देखिए एक, एक चैन ली, फिर इस वाले में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और ये तीन, ठीक है। तीन हमने सिंगल क्रोशिया बनाया। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे एक दो, दो चैन बनाएंगे और देखिए यहाँ पे दो छोड़ के यहाँ से तीसरे से पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ठीक है, पांच सिंगल क्रोशिया। फिर दो चैन, फिर यहाँ से एक दो छोड़ेंगे, तीसरे में सिंगल क्रोशिया, तीन, चार, पाँच, छः और सातवें पे ये तो ये हमारे पांच सिंगल क्रोशिया हो गए, ठीक है। फिर से दो चेन बनाएंगे और फिर देखिए एक दो छोड़ेंगे, तीसरे में एक सिंगल क्रोशिया, तीसरे डबल क्रोशिया में, फिर चौथे में, फिर पांचवें में, फिर छठवें में और फिर सातवें में, ठीक है। यानी कि दो डबल क्रोशिया इस साइड और दो इस साइड छोड़ के बीच के हम पांचों में सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर दो चैन। तो ऐसे ही आपको ये रो कंप्लीट करना है।
ये देखिए ये रो हमने कंप्लीट कर ली। यहाँ पे हमने दो चैन बनाई है। अब देखिए यहाँ पे हम एक छोड़ेंगे, यहाँ पे तीन सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, ठीक है। अभी आपकी फोर्थ रो है। देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, फिर इसके अंदर हम एक बनाएंगे, ठीक है, और ये थर्ड वाले में हम एक बना लेंगे। अब देखिए यहाँ इसके अंदर आपको पांच डबल क्रोशिया बनाना है, नौ नहीं बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच बनाया। अब इसको देखिए एक, दो, थर्ड में हम सिंगल क्रोशिया से ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर वापस से देखिए इसके अंदर हम पाँच नौ सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ठीक है। फिर यहाँ पे एक, दो छोड़ेंगे, तीसरे वाले में हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, ठीक है। फिर वापस से देखिए इसमें, इसमें आपको नौ डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इसमें हम नौ बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, ठीक है। एक, दो, थर्ड वाले में हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से इस रो को हम कंप्लीट कर लेते हैं और ये चार लाइनें ही रिपीट करेंगे। तो मैं फर्स्ट रो फिर से रिपीट स्टार्ट करके बताती हूँ। इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं पहले। ये देखिए ये हमने फोर्थ रो बना के कंप्लीट कर ली है। देखिए इस तरह से हमारी डिज़ाइन ही लास्ट में है। तो यहाँ पे हमने सिंगल थर्ड वाले सिंगल क्रोशिया में सिंगल क्रोशिया बनाया। अब इसमें हमें फिर पांच डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये हमने पांच बनाई। अब देखिए यहाँ पे तीन, एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोशिया में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर फिर अब आपको यहाँ से टर्न हो जाना है। अब देखिए यहाँ पे पहले एक, ये सॉरी एक चेन लिया, फिर इसी में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, देखिए दो, ये तीन, तीन के बाद यहाँ पे हम तीन बनाएंगे इसमें, तो हमारे छः सिंगल क्रोशिया हो जाएंगे, चार, पाँच और ये छः। ये देखिए हो गए।
छः सिंगल क्रोशिया हो गए, फिर दो चैन। अब देखिए इसमें भी हमें आधी डिज़ाइन थी तो दो डबल क्रोशिया बचा है। फिर यहाँ देखिए यहाँ पे एक दो छोड़ेंगे, यहाँ से हम पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। तो अब ऐसे ही स्टार्टिंग ऐसी होगी आपकी, और इसी तरह से अब आपको ये चार चार लाइन रिपीट करते जाना है, जितना लंबा आपको आर्म होल जितनी की तक की जितनी लंबाई चाहिए उतना। देखिए थोड़ा सा बनने के बाद इस तरह से हमारी डिज़ाइन का लुक आता है। तो जितना आपको लेंथ चाहिए आर्म होल के पहले तक, वहाँ तक हम इसको इसी तरह से बनाते हुए जाएंगे। और आज की वीडियो में हम इतना ही सीखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम आर्म होल घटाना, गला कैसे घटाते हैं वो सीखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, डिज़ाइन पसंद आ रही है, तो वीडियो को अभी लाइक कर दें। मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये डिज़ाइन अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thank you, bye bye.